महाधरना कारिक्रम में जामुमो, कॉंग्रेस, जावीमो और वामदलो समेत 42 समाजिक संगठोनों ने हिस्सा लिया सबों ने मिलकर केंद्र और राजिसरकार के खिलाफ जमकरना रिवाजी की महाधरना के माध्यम से राजिपाल से हस्तक छेप की मांगी साथ ही अन्यमांगों में तबरेज अनसारी हत्याकांड के सभी दोशियों को कड़ी सजा दी जाए परदेश में जहां कहीं भी मौब लिंचिंग कांड हुआ उसके लिए जिले के डी सी वा एस पी को जवाब देह बनाया जाए संपरदाय विशेश के लोगों द्वारा किये जारे हैं मौब लिंचिंग कांडों को रोकने के लिए विशेश कानून बना कर फॉस्ट ट्रैक कोट द्वारा कड़ी सजा दी जाए पूरे परदेश को भैमुक्त बनाया जाए लिंचिंग कांड के पिडित पडिवारों के भरन पोशन और जीवन यापन के लिए समुचित रोजगार की बेवस्था सरकार द्वारा की जाए बी जे पी की सरकारे हैं वहीं यह मौबलिंचिंग की खटनाएं हो रही है यह कोई पहली घटना नहीं है जारकन इसके पहले कई घटनाएं होई है मैं खुड मैंने सवाल को पार्लियमेंट में उठाया था और उसके पहले मैंने दव्रा किया था तो मैं कह रहा हूं कि सिर्फ यह पहली घटना नहीं है और देश के बाहर भी चाहें हर्याना हो चाहें दिल्ली हो चाहें राजस्थान हो चाहें उत्तरफरदेश हो सब जगह इस तरह की घटना है जहां बीजेपी के लूग यह कर रहे हैं अधरना में शामिल विभिन राजनीतिक दलों के कारिक करताओं रेजैने द्वारा इस घटना की जिम्मेदारी केंद्र तथा राज सरकार को दी गए उधर भाजपा भी इस घटना को सामान ने बताते हुए विपक्ष को इस घटना में राजनिती ना करने की सलाह दे डाली मिर्तक के परिजनों को अब बस चिंता है कि तबरेज को इनसाफ कैसे मिलेगा और तबरेज की नव विवाहिता का जीवन कैसे चलेगा इस पूरे मामले में इन दोनों सवालों के जवाब मिल जाए वही बहुत है बाकी कल किसने देखा है कब और कहा एक और तबरेज का भीड के द्वारा इनसाफ कर दिया जाए